हेलो स्टूदेंट्स और वेलकम बैक टो रेडियन लेर्निंग माई नेम इस इमानी कंसल जैसा आप सबको पता है कि इस सेशन में हम आपके लिए डेली के मुस्ट इंपोर्टन करेंट फेस्स लेकर आते हैं जो आपके हर वन डे एक्जाम के लिए बहुत इंपोर्टन रहने वाले हैं प्लीज सेशन को लास तक देखिएगा और अगर आपको सेशन अच्छा लगता है प्लीज लाइक देशन और सब्सक्राइब दे रेडियन लर्निंग चैनल साथी स्टूडेंट्स में आपको बता दूँ कि जैसे आपको पता है अभी एप्रिल मन्त ओवर हुआ है हम आपके लिए पूरे एप्रिल मन्त की एक बड़ी करेंट अफेर कर वीडियो लेकर आने वाले हैं उसमें हम एप्रिल के most important current affairs, most important topics को आपके लिए cover करने वाली है उस session को हम question answer की form में लेकर आएंगे जिससे आपका कोई revision में help मिलेगी आपको detailed हमारे daily current affairs videos देखनी है उनका link आपको description box में मिल जाएगा साथी साथ हमारे telegram पे जाके आप description box में video भी देख सकते हैं और इसका pdf भी download कर सकते हैं और monthly current affairs से आप एक ही video में आप revision के लिए उसको use कर सकते हैं हलाकि हम उसमें भी detail बताएंगे लेकिन अगर आपको हमारे detailed video देखनी है तो आपको हमारे daily की current affairs session देखने पड़ेंगे तो students, अब start करते हैं हम आज का पहले यह current affairs session और हमारी first news है World Asthma Day तो students, World Asthma Day we observe every year on first Tuesday of May ओके, first Tuesday of May को हम international Asthma Day मनाते हैं और इस साल यह दिन कब पड़ा है? 3rd May तो students, 2022 में 3rd May को हमने celebrate किया World Asthma Day आप सबको पता है Asthma एक lung disease है जो mainly हमारी breathing problem cause करती है जो mainly हमारा respiratory organ को affect करती है इसमें breathing से related problems होती है जैसे वो breathlessness हो और साथ में heaviness in chest हो तो यह सब Asthma की वज़े से होती है तो हम globally यह दिन celebrate करते हैं To spread awareness and care about Asthma in the world ओके, साथ ही साथ आपके exam point of view से इसकी date के साथ इसकी theme बहुत important है तो 2022 की theme क्या रही है closing gaps in Asthma care यह आपको याद रखनी है और साथ में मैं आपको बता दूँ कि हमने 1998 में first time World Asthma Day celebrate किया था चलते हैं अपनी next news पे that is about again an important day that is International Day of Midwife तो students यह दिन हम कब celebrate करते हैं? हम करते हैं 5 में every year तो students 5 में को हम International Day of Midwife celebrate करते हैं और इसको celebrate क्यों किया जाता है? to recognize the work of midwives and raise awareness about the status of midwives आप सबको पता है कि midwives का काम क्या होता है? जितने भी deliveries होती हैं उसमें most important role play करती है midwives चाहे वो बच्चे से related हो चाहे वो pregnant women से related हो तो midwives के बारे में awareness create करने के लिए हमने इस दिन की शुरुआत की और हमने इस दिन की शुरुआत की थी in 1922 तो students इसकी according 2022 में इस दिन को 100 years complete हो गए है इसलिए 2022 की theme क्या रही है? 100 years of progress very important यह आपके exam point of view से बहुत important है क्योंकि इस साल इसके 100 years complete हो गए है तो इसलिए इसकी theme रही है 100 years of progress Our next news is about world press freedom index 2022 आप सबको मैंने पिछली ही current affair की session में पढ़ाया था कि हमने world press freedom day कब celebrate किया था 3rd में को 3rd में को हमने इसका world press freedom day celebrate किया था और अभी recently इसका index release हुआ है और मैं आपको बता दूँ कि अगर आप कोई भी index release हुआ है उसको पढ़ते हैं तो उसमें 4 pillar बहुत important होते हैं exam point interview से सबसे पहला pillar होता है कि इस index को release किसने किया है 2nd इस index में top rank कौन रहा है bottom rank कौन रहा है and 4th most important कि India की क्या ranking रही है तो हम इस index में देखते हैं इन 4 pillars पे तो सबसे पहले इसको release किसने किया है reporters without borders ने very important okay students यह आपको याद रखना है reporters without border ने इस index को release किया है और यह 20th edition था इस index का यह 20th edition था जिसमें इंडिया की rank आई है 150 तो students यह rank यह index total 180 country को include किया है जिसमें से इंडिया ने rank हांसिल किया है 150 और अगर हम 2021 की बात करें तो 2021 में इंडिया की rank थी 142 this means इंडिया इस बार 8th rank नीचे गिरा है मतलब इंडिया की progress नीचे गिरी है 8th rank और इंडिया अब 150th rank पे आ चुका है और साथ में अगर हम इंडिया के नेबरिंग कंट्रीज का रिपोर्ट देखें तो पाकिस्तान इस इस इट 157 पोजिशन श्री लंका इस इट 146 बांगलादेश इस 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 इंडिया इस इस इंडिया है नौर्वे निकिया है 2nd नमल पे डैन्मार्ग है और 3rd पे स्वीडन है यह तीनों आपको बहुत इंपोर्टेंट याद रखनी है कि हम एक्जाम में क्या पूचा जाता है टॉप 3 कंट्रीज पूचा जाता है इसको रिलीज करते है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर इंडिया की रैंक 150 यह थे और नौर्वे ने 1st rank हासिल की है और North Korea की last rank है तो यह था हमारा सारा World Press Freedom Index के बारे में चलते हैं अपनी next news पे that is about India gets its 100th unicorn very important इंडिया को अभी recently अपना 100th unicorn मिला है जिसका क्या नाम है students? जिसका नाम है Open Open एक Bengaluru-based neobank startup है जिसने अभी unicorn की rank हासिल की है अब आप सोचेंगे unicorn क्या होता है तो students जितने भी startups होते हैं जितने भी startups होते हैं अगर उनकी funding 1 billion dollars से अधिक हो जाए 1 billion dollars से जादा हो जाए तो उस startup को हम as a unicorn consider करते हैं तो अभी recently Open की funding 1 billion dollars हो गई है जिसकी वजह से ये इंडिया का 100th unicorn हो गया है मैंने आपको बताया this is the neobank startup ये आपको याद रखना है ये neobank का startup है और इसको funding किस-किस ने दी है? Google ने दी है, Temsec, Visa और Japan के Softbank ने भी इसमें investment की है इसी के साथ ये इंडिया का 100th unicorn बन गया है और इसके CEO और founder कौन है? अनीश अचुतन, very important और students अगर हम worldwide unicorns की बात करें, worldwide इंडिया की rank 3rd है, सबसे जादा number of unicorns किसके पास है? USA, America में सबसे जादा unicorns है, 2nd पे China है और इससे पहले 3rd position पे UK था लेकिन इस बारी इंडिया ने 3rd rank हासिल कर ली है तो सबसे पहले USA then China और अब इंडिया, यह top 3 rank है, अगर हम बात करें, unicorns की यह आपको याद रखनी है, चलते है अपनी next newspaper, that is about मुख्यमंतरी मितन योजना तो अभी recently, एक नई योजना launch हुए, जिसका नाम है मुख्यमंतरी मितन योजना तो यह योजना किस ने launch की है यह 36 गड के state government ने launch की है तो basically इस योजना का aim क्या है इस योजना का aim है 100 public services of government 100 public services of government को घर पैठे उनकी services पहुँचाना People will get government services sitting at home अब आप सोचेंगे कौन सी ऐसे services होंगी जो घर बैठे मिलेंगी तो students जैसे आपको कोई भी important certificate चाहिए चाहिए वो death certificate हो birth certificate, marriage certificate तो आपको उसके लिए बस इस toll free number 14545 पे call करना है और आपके जो भी important documents होंगे जो भी important certificates होंगे या फिर और कोई भी 100 public service में से होगा तो आपको वो घर बैठे मिल जाएगा तो इस योजना को किस ने शुरू किया है इस योजना को शुरू किया है 36 गड के state government ने और आप सबको पता होगा कि 36 गड के CM कौन है भुपेश भगेल भुपेश भगेल तो इन्हों ने इस योजना को start किया है चलते है अपनी next news पे that is about IWF Junior World Weightlifting Championship तो students अभी recently Junior World Weightlifting Championship हुई है जिसमें हर्षदा शरद ने gold medal जीता है हर्षदा शरद ने gold medal जीता है और अगर हम बात कर इस championship की तो यह championship हुई है Heraklion Greece में तो यह भी याद रखना है और साथ में हर्षदा शरद का नाम बहुत important है क्योंकि इन्होंने gold medal हासिल किया है यह है हर्षदा शरद शरद और she is 18 year old और उन्होंने 45 kg की category में 153 kg weight lift किया है तो यह सब facts हमें इसके बारे में याद रखने है Our next news is about again very important appointment Sangeetha Singh appointed as chairman of CBDT that is Central Board of Direct Texas तो अभी Sangeetha Singh को Central Board of Direct Texas का chairman बना दिया गया है और इन्होंने किसको replace किया है इन्होंने replace किया है G.B. Mohopatra को G.B. Mohopatra ने G.H. Mohopatra अभी recently retire हुए है और इसके बाद additional charge CBDT का किसको दे दिया गया है Sangeetha Singh को दे दिया गया है और Sangeetha Singh के अगर हम currently बात करें तो currently hold कर रही थी Department of Audit and Judicial और CBDT 1964 में established किया गया था और इसका headquarter है New Delhi चलते हैं अपने next news पे that is about 75th Santos Trophy तो students अभी 75th Santos Trophy किसने जीती है Kerala ने जीती है very important Kerala ने 75th Santos Trophy जीती है आप सबको पता होगा Santos Trophy एक football tournament है जिसको अभी recently जीत लिया है Kerala ने और इसका आयोजन कहा हुआ था इसका आयोजन Malapuram Kerala में हुआ था और ये 75th Trophy है जिसको Kerala ने जीता है और साथ में Kerala के पास total 7 Santos Trophy हो गई गया अब हमारा next question है कि Santos Trophy जीतने में Kerala ने किसको हराया है तो students Kerala ने West Bengal को जिसके पास already 32 Trophy है West Bengal 32 Trophy जीत चुका है लेकिन इस बार Kerala ने इसको हराया है और ऐसा करने वाली अपने Home Soil पे Kerala ने अब तक total 3 Trophy जीत ली है First Santos Trophy Kerala ने Home Soil पे जीती थी in 1974 Second Trophy जीती थी in 1993 और 1993 के बाद अभी ये डारेक्ट 2022 में इसने अपनी तीसरी Trophy जीती है साथ में ये कुछ नाम है जो में याद रखने है Player of Tournament किसको दिया गया है Jijo Joseph को दिया गया है और Top Scorer कौन रहे है Jason ये दोनों ही Kerala के हैं तो आपको ये भी याद रखना है साथ में हमने भी आपको पहली session में ही पढ़ाया था कि Kerala ने Olympic Games का भी आयोजन करने के लिए Announce किया है तो हमें Kerala से related सारे important news याद रखनी है Our next news is about New CEO of Jio Savan अभी Jio Savan के New Chief Executive Officer Appoints हुए है जिनका नाम है Sahas Malotra ये है Sahas Malotra जिनको आपने entertainment की दुनिया में भी बहुत देखा होगा और ये अभी Amazon Music के director भी रहे है तो students अगर मैं आपको Jio Savan के बारे में बताऊं तो Jio Savan एक audio streaming platform है जो कि music launch करता है तो Jio Savan ने starting की थी in 2007 as Savan लेकिन 2018 में Reliance ने इसको खरेद लिया था और इसको rename कर दिया था Jio Savan ओके साथ ही साथ अभी ये इसका नाम हमें इनका नाम हमें याद रखना है सहस मलोतरा इसके CEO बन चुके हैं तो students ये थे हमारे आज के current affairs of 6 में और हम आपको कल मिलेंगे इन 7th में के most important current affairs में साथ ही साथ हम आपके लिए एक एप्रिल की भी वीडियो पूरी अप्लोड करने वाले हैं जिसमें आपका कुएक रिविजन हो जाएगा और उस एक वीडियो में ही आपको सारे current affairs पता चल जाएंगे जो आपके हर exam point of view से बहुत important होंगे प्लीज हमारी वीडियो देखिए और चैनल सब्सक्राइब कीजिए आपको वीडियो पसंद आती है फ्लीज लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप हमसे पूछ सकते हैं थैंक यू